Let number of element in set A is 4 and number of element in set B is 4. Then find the number of possible bijective function defined from A to B. ठीक है तो A से B अगर अपन फ़ंक्शन डिफाइन करें तो अपने को कितने bijective फंक्शन हो सकते हैं, ठीक है, इसके काउंट करने बताने हैं। तो अगर अपन यहाँ से देखिए तो सेट ए और बी में कितना एलिमेंट है, फोर है। एलिमेंट इन ए क्या है, फोर है। एलिमेंट इन बी क्या है, फोर है। अब अपन bijective फंक्शन की अगर अपन बात करूँ तो bijective फंक्शन क्या होता है, bijective फंक्शन जो होता है वो क्या होना चाहिए, वो वन वन फंक्शन होना चाहिए और ऑन टू फंक्शन होना चाहिए, ठीक है। तो अब यहाँ से मैं वन वन फंक्शन और ऑन टू फंक्शन की को एक्सप्लेन करूँ, ठीक है। वन वन फंक्शन होना चाहिए, ऑन टू फंक्शन होना चाहिए। यहाँ से अगर मैं फ़ंक्शन एफ डिफाइन करूँगा ए टू बी, ठीक है, फंक्शन एफ डिफाइन करूँगा ए टू बी, तो ए क्या होगा, यहाँ पे डोमेन होगा, ए अपने पास क्या होगा, डोमेन होगा, और बी क्या होगा, बी जो होगा वो को डोमेन होगा, ठीक है। तो अब अगर वन वन फंक्शन की बात करूँ, लेट से अगर मैं यहाँ पे ए से बी फंक्शन एक डिफाइन करूँ, लेट से ये सेट ए है, ये क्या है, सेट बी है, ठीक है, ये सेट ए और ये सेट बी। तो इन्होंने क्या बोला है, सेट ए में चार एलिमेंट है, तो लेट से मैं बोल दूँ एक्स वन है, एक्स टू है, एक्स थ्री है और एक्स फोर है, और सेट बी में चार एलिमेंट है, वन है, टू है, थ्री है, फोर है। अगर अपन वन वन फंक्शन की बात करें, ठीक है, तो वन वन फंक्शन की बात करें तो एक की मैचिंग एक से होनी चाहिए, ठीक है। तो अगर मैं एक्स वन के लिए पॉसिबल ऑप्शंस देखूं तो एक्स वन इन चारों में से किसी से भी मैच कर सकता है, ठीक है। अपने को ए से बी फंक्शन डिफाइन करना है एफ, ठीक है, ए से बी फंक्शन डिफाइन करना है एफ। अगर मैं एक्स वन के लिए देखूँ तो एक्स वन के लिए कितने पॉसिबल चॉइस है, चार चॉइस है, ठीक है। एक्स वन के लिए पॉसिबल चार चॉइस है। एक्स टू के लिए कितने चॉइस बचेंगे, अब अपने को वन वन अगर फंक्शन रखना है तो एक जो है वो एक से ही मैच करेगा। तो अगर एक्स वन इन चारों में से किसी एक से मैच कर गया तो बी में कितने एलिमेंट रिमेनिंग हो गई, थ्री। तो एक्स टू के लिए पॉसिबल चॉइस कितने हो गए, थ्री। सिमिलरली अगर अपन एक्स थ्री के लिए देखें तो एक्स थ्री के लिए कितने चॉइस होंगे, टू, क्योंकि एक्स वन किसी एक से जाके मैच हो गया, एक्स टू किसी दूसरे से जाके मैच हो गया, तो दो तो मैच हो गए। अब तीसरा जो होगा, तीसरा और चौथा बचेगा, ठीक है, बाकी के दो एलिमेंट बचेंगे, तो वो दो एलिमेंट इसके चॉइस में होगा। और अगर ये किसी एक से मैच कर गया तो इसके लिए कितने चॉइस बचेगा, एक बचेगा, ठीक है। ये बेसिकली वन वन के लिए डेफिनेशन होता है। अगर अपने को मैनी वन डिफाइन करना होता तो इसके लिए भी चार चॉइस होता है, इसके लिए भी चार चॉइस होता है, इसके लिए भी चार चॉइस होता है और इसके लिए भी चार चॉइस होता है, ठीक है। तो वो अलग केस होता है। ये वन वन के लिए क्या होता है, अगर एक्स वन के लिए चार चॉइस है तो एक्स वन किसी एक से जाकर मैच करेगा तो एक्स टू अब उससे मैच नहीं करेगा, तो एक्स टू के लिए थ्री चॉइस बचेगा। सिमिलरली फॉर एक्स थ्री के लिए बचेगा। तो वन वन फंक्शन अगर अपन देखें, यहाँ से अगर मैं number of one one function बोले तो वन वन फंक्शन क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा four into three into two into one. तो बेसिकली ये वैल्यू कितना आ जाएगा, ट्वेंटी फोर। अब अगर मैं इसकी इन चौबीस जो भी ये ट्वेंटी फोर फंक्शंस होंगे इसके अगर अपन रेंज की बात करूँ, ठीक है, तो these all contains the value of set B. तो इसका रेंज अगर अपन देखें इन ट्वेंटी फोर फंक्शंस के लिए अगर अपन रेंज की बात करें तो रेंज में जो एलिमेंट होगा वो क्या होगा, वन टू थ्री फोर।
तो इन 24 के 24 फ़ंक्शन में अगर अपन कोई सा भी फ़ंक्शन कंसिडर करें तो उसका रेंज क्या होगा? वन टू थ्री फोर जो कि कोडोमेन के इक्वल है, ठीक है? जो कि कोडोमेन के इक्वल है, ठीक है? तो जो ये ऊपर में अपन ने 24 फ़ंक्शन कंसिडर किया है, इसमें अब अपन ने क्या किया? एक्स वन के कोरस्पॉन्डिंग कोई एक मैच होगा, वो आ गया रेंज में एक्स टू के कोरस्पॉन्डिंग कोई दूसरा मैच होगा, वो भी रेंज में आ गया एक्स थ्री के कोरस्पॉन्डिंग कोई तीसरा मैच होगा, वो भी रेंज में आ गया एक्स फोर के कोरस्पॉन्डिंग लास्ट वाला मैच होगा तो वो भी रेंज में आ गया। तो रेंज क्या आ गया यहाँ पे वन टू थ्री फोर जो कि कोडोमेन के इक्वल है। अब अगर रेंज कोडोमेन के इक्वल होता है तो फ़ंक्शन को अपन क्या बोल देते हैं उस केस में? ऑन टू तो यहाँ से जो ये ट्वेंटी फोर फ़ंक्शन है, ये क्या है? वन वन और ऑन टू है। तो ये जो ट्वेंटी फोर फ़ंक्शन है वन वन और ऑन टू है तो यही क्या हो जाएगा? बाइजेक्टिव होगा, ठीक है? तो यहाँ से अगर अपन बाइजेक्टिव के लिए अगर अपन काउंट देखें तो बाइजेक्टिव क्या आ जाएगा? ये 24 जो फ़ंक्शन है, ये क्या है? वन वन और ऑन टू फ़ंक्शन है तो ये बाइजेक्टिव होगा। तो आंसर क्या आ जाएगा यहाँ पे? 24।